हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू इस्टेट्जिक तायारी चैनल आज हम बात करेंगे पीस्टे जोहर 19 से संबंदित कुछ महत्पूर बातों पर कि कैसे इसका एक्जाम निकाला जाए एक ही बार में और कम से कम तैयारी में लिम्टेट पढ़कर ठीक है क्योंकि एक्जाम तो सभी प्लय बड़ा मुद्दा यह है कि इसका अभी तक कोई भी नोटिफिकेशन केलेंडर सूच स worried कि इवल मीडिया ओने वाला है कि इसका जिकर रहेगा और जहां तक इसका जो calendar है वो मई में आ जाना चाहिए election के बाद तो आना confirm है लेकिन उससे पहले आगे तो अच्छी चीज ही है आपके लिए लेकिन है एक चीज confirm है कि इसका जो prelim से वो सितंबर अक्टूर में ही होगा जैसा कि last time हुआ था ठीक है और उससे पहले भी हुआ था ऐसा ही होता आ रहा है ठीक है तो यह अच्छी चीज है इससे पहले ही हम लोग त्यारी करने इसलिए बेट मत करिए आप notification का और calendar का त्यारी करना स्टार्ट कर दीजे क्योंकि selection उसी का होगा जो त्यारी कर रखा है या कर रहा है क्योंकि कुछ लोग ऐसे होंगे क्योंकि मालों सीटे हजार आई तो हजार लोग तो ऐसे मिल जाएंगे ना पूरी उपी में जिनके जीवन और मरन का प्रशन होगा इस selection लेना तो उन हजार वो लोगों से अगर आपको निकलना है तो निश्ची दरूप से आपके तयारी भी उनसे अच्छी होनी ही चाहिए तो कम से कम कुछ standard होना चाहिए तो सबसे पहले मैं आपको इसमें booklist बताऊंगा ये booklist ऐसी है जो बिलकुल standard है जो कम से कम इतनी आपको पढ़नी जरूर है इससे जादा अगर आप पढ़ते हैं तो ये अच्छी चीज है लेकिन इनको आप नहीं छोड़के जा सकते चाहे जो हो जाए और इसी तयारी को आप मेंस की तयारी में भी convert कर लेंगे अपने आप ही उसकी study already दे चुका हूँ नहीं तो फिर द्वारा भी दे दूँगा ठीक है चलिए डिसकस करते हैं सबसे पहले बुकृष्ण हम देखेंगे रिहास हिस्टी का पार्ट है उसमें सबसे पहले देखेंगे कि कौन सी पढ़नी है अगर दिखा जा प्राचीन भारत रामसर्ण सर्मा, medieval की 37 चंद्रा modern की विपिन चंद्रा ये किताबे हो गई देखिए पिलिस का जो exam होता है उसमें 70% 70-75% modern इंडिया से आता है और medieval से उसके बहुत कम आता है ancient से उस फिर ज़्यादा आता है तो सबसे आदा फोकस करना है modern इंडिया पे आपको modern इंडिया के ही basically question बनते हैं यहां तक की जो आपका mains का partner से modern इंडिया ही mainly होती है जो ancient and medieval होता है वो इसमें से सिर्फ आर्टिंग culture पूछा जाता है लेकि पिलिंग में आर्टिंग culture का इतना वेटेज नहीं रहता है इसलिए इसके लिए प्रसान होनी जवत अभी आपको नहीं है क्योंकि समय कम है पहले आपसे लगी है मेंस के लिए आराम से कुछ है महीने तो मिलेंगे ही मिलेंगे इसके बाद इन तीनों को पढ़ने के बाद दूसरी चीथ ये NCRTs है ठीक है अगर NCRT में इन तिंग इनकी इन जो ये राइटर से इनकी ना मिले तो Black Swan एक publication है Black Swan ठीक है Black Swan उस publication की आपको अवराम से market है मिल जाएगी जहां भी रहते है निश्यत रूप से मिल जाएगी नहीं तो ये old NCRT है इसके करके आप photo state वगरा भी ले सकते हैं नहीं तो Black Swan में तो निकाल लखी है उसको भी ले सकते हैं दूसी चीज इतिहास में तीने चीज पढ़ने के बाद आपको Modern India की Spectrum उठानी है ठीक है ये Spectrum जैसा कि मैं नाम लिख दिया है इस बाद मैं नाम ही लिख दिया है तक कि आपको कोई भी confusion ना रहे क्योंकि बार बार फिर कमेंट आते हैं सबका reply करना संभब नहीं है तो Spectrum पढ़ लेंगे तो आपकी तैयारी history की perfect हो जाएगी इसके बाद जब यह आप पढ़ लेंगे उसके बाद आपको घटना चक लगानी है previous year paper वाली ठीक है जिसमें करीब 20 साल की question रहते हैं previous year paper के वो सब आपको solve करना है तो आपकी history की तैयारी बिल्कु परफेक्ट हो जाएगी उसके बाद सिर्फ आपको revision ही revision करना है इसके लावा कुछ भी नहीं करना है ठीक है उसका क्या तरीका होना है revision का वो भी मैं भी आगी बताऊंगा पहले आपको booklist में बता दे रहा हूँ ठीक है इसके आप जोग्रिफिका देखते है जोग्रिफिक भी बहुत जाद पुछी जाती है ठीक है खासता है mapping के question भी आप बहुत आने लगे है जो की लगता है कि हो जाएंगे पर हो नहीं पाते है exam में इसका कारण क्या है सबसे पहले इसके किताब देख लिए सबसे पहले आपको beginners अगर हैं आप बिलकुल कुछ भी नहीं आता है आपको तो सबसे पहले NCRT पढ़िए 6-11 तब की ठीक है तो आपको एक basic clear हो जाएगा आपको चीज़े समझ में आनी लगेंगी इसके बाद महिस वड़वाल आप ले सकते हैं ठीक है English Medium बाले GC Lyon के ले सकते हैं वो भी अच्छी है Hindi मादे महिस वड़वाल ले ले ठीक है उसके अलावा Mapping के लिए अगर लेना है तो Oxford Student Atlas का Second Edition ही लेना है यही सबसे अच्छा है इसको पढ़ने में ज़्यादा सही रहता है एक्जाम के Point of View से भी यह सही है इसमें clarity ज़्यादा होती है इसलिए Second Edition पे मैं फोकस कर रहा हूँ ठीक है यह आप कर लेंगे इसके बाद आपको घटना चक्रे लेना है फिर से वही previous paper लगा लिना है revision हो जाएगा इस तरह आपकी geography अच्छे से तैयार हो जाएगी इसके बाद देखते हैं quality का क्योंकि quality अब मैं बता दूँगा किसका कोशन कितने ज़्यादा आते हैं किसका weightage कितना ज़्यादा है यह भी मैं अभी आपको बता दूँगा सबसे पहले book list आप देख लीजिए प्वल्टी का जो है लक्षमी कांग लक्षमी कांग पढ़ने जी यह तो English हो चाए Hindi माध्यम दोनों के लिए perfect book है ठीक है environment का ऐसा करिए अगर English medium बाले तो उनके पास बहुत से sources हैं Hindi माध्यम बालों के पास कम होते हैं जैसे की संकर आईएस जो है English medium को परफेक्ट हो पढ़ सकते English medium बाले Hindi माध्यम बाले दिश्टी आईएस की environment की book निकाली है specially दिश्टी आईएस वालों ने वो आप पढ़ सकते हो नहीं तो इगनू के notes भी ले सकते हो तो यह भी बताता हूँ आपको इसके आद एकॉनमी की रमेसिंग ले सकते हैं आप या फिर जो आपको अच्छी लाल करके book आती है से लाल करके कोई book आती है वो भी अच्छी book है तो कोई साही ले सकते हैं आप इसके लाए यह तो standard book होगे जो आपको पढ़नी ही पढ़नी है यूपी special के लिए एक काम ये करिएगा घटना चक्र ले लीजेगा या youth competition या फिर जो कोई भी आपको अच्छी लगे क्योंकि जो पढ़ने में आपको comfort लगे वो ले लीजे सही रहेगा ठीक है यह किताब होगे जितनी standard आपको पढ़नी ही पढ़नी इसके अनित्था आपको समझ यह नहीं होगी सिर्फ आपको चीजे रटी होगे और जब चीजे रटी है तो exam नहीं निकलते सिर्फ लगता है आता है पर वो आता नहीं क्योंकि exam अब सीधे सीधे नहीं आते हैं घुमावदार question आते हैं इसके बाद यह हो गया ठीक है अभी हमने discuss क कर लिया और बाकी में history और geography पढ़के भी गए हो एक बार ठीक है तो आप तुक्का मार मार के भी selection ले लोगे क्योंकि quality science का current affairs का और environment इतना आपके लिए बहुत होता है ठीक है इसके बाद बेटेस तो सभी का है लेकिन history geography की जो question easy होते हो तो आप अराम से कर लोगे लेकिन ज चीज़ों हो गई इसके बाद current affairs के लिए काची लिखा दे रहा हूं मैं यह बताना भूल गया हूं current affairs के लिए इसा करिए हिंदी माध्यमाले हो चाए कोई भी हो वो देख लिए देख लिए देश्टी IS की current affairs आती है ठीक है magazine आती है chronicle की आती है PD की आती है प्रुक्ता दरप खेतर और पुरु खेतर आती है सरकारी किताबे हैं यह और योजना इनको भी आप ले सकते हैं यह आपके लिए मन्थली के लिए बहुत अच्छे आपके base के clear कर देंगी यह आप करके चलेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा ठीक है तो यह current affairs हो गया इसके बाद जैसे सबकी घढ़ना चक लगा लिए आपने तो एक आपकी cycle पूरी हो गई तो फिर क्या करना है फिर दूसरी cycle जो chapter आपको लगए जो subject आपको क्या बीक है वहां से फिर से किताबे पढ़िए और फिर से आप घढ़ना चक लगाईए फिर से वो cycle करिए और जबता एक्जाम नहों हो जाए तब तो करते रही है और एक्जाम से सिर्फ 30 दिन पहले आपको क्या करना है फिर बेसिक किताबे कर देनी है फिर आपको focus हो जाना है कैसे हो जाना चलिए मैं भी यह बहता देता हूं कि एक महीने पहले या पंदा बीस दिन पहले क्या study होन चाहिए यह पंदा दिन strategy या एक महीने पहले strategy मैं इसलिए बता रहा हूं यह आपकी छमताब निर्वर करता है कुछ लोग जल्दी recall कर लेते हैं कुछ लोगो time लगता है इसलिए यह आपनी सुधा अनुसार आप करिएगा आपको पढ़ते पढ़ते खुदी अंदाजा लग जाएगा कि कितने समय म अब आती है अब तो सभी आती है यूपी special की भी आती है करेंटरफेस की तो आती ही आती है सभी ले सकते हैं जिसका मिल जाए जो आपको लगे ले लिजेगा इसके लाबा लूसेंट को तो आप बाइबल समझीए आप ठीक है इसको आपको पढ़ना दुरूर है कुछ बच् कर ले जाओगे लेकिन हां कहीं पेपर फेक्शोल आ गया जैसा की 18 वाला प्री था फेक्शोल आ गया तो आपको लूसेंट से अच्छी कोई अच्छा आपको आउटपूट नहीं देगा इसने लूसेंट तो बाइबल के रखिए खास तो और से जोग्रफी लूसेंट ने आप लूसेंट से मेंली हिस्ट्री जोग्रफी और साइंस पढ़िये उसके लाव पॉल्टी और बगर चीज़ें बच आती है लेकिन पढ़ भी सकते हैं अच्छी चीज रहेगी आपके लिए तो यह चीज हो गई और आपको बार बार अपने साइक्ड को रोटेट करते रह तो यह दिन है आपके धीरे खुद बाख खुद कम होते जाएंगे आपको पता भी निचलेगा आपके त्यारी बहुत अच्छी हो जाएगी और इसी त्यारी को आप इन्हेंस कर लेंगे आप अपनी मेंस के त्यारी में अगर आपने इतना अच्छे पढ़ रखा इसके लाब दिमाग अपारा क्या होता है वह ज्यादा भागता है जैसे पेज में आप पढ़ने हैं उसमें आप पूरा पढ़ते जाएंगे पढ़ते हो यह हमाई टेंडेंसी है क्योंकि हम यूपी वोर्ड के चात्रे हैं हमें तो फैक्च्छी बहुत अच्छी लगती है इस चीज से बचना है इसलिए पहले स्टेंडर्ट उसके बाद परिक्षावाड़ी जिस भी सब्जेट की पढ़नी है उस सवाब पढ़ सकते हैं पढ़ने की कोई मना ही नहीं जितना आप अपना आकार बढ़ाएंगे पढ़ाई का उतना अच्छा रहेगा उसके बाद लास्ट में एक कोई कोई बात हो तो नीशे कमेंट करिएगा हम लोग डिसकस करेंगे और मैं पूरी कोशिस करूँगा आपके लिए कोशन के रिपलाई करने की थैंक यू बेरी मच फॉर वाचिंग इस वीडियो